हाँ, hello students, good morning everybody. देखिए, NATIONALISM IN INDIA SST का ये चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे। नेशनलिज्म, NATIONALISM IN INDIA, ये चैप्टर हम लोग एसएसटी का class 10th के लिए पढ़ रहे थे। फर्स्ट वाले वीडियो में, जो इससे पहले मैंने वीडियो दिया हुआ है, उस वीडियो में मैंने 1919 से लेके NON-COOPERATION MOVEMENT का उसमें ख़ास तौर से डिस्कस किया गया था। मैंने बताया था आप लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम हुई थी, कैसे कैसे शुरू किया गया था और किस वजह से उस मूवमेंट को कॉल्ड ऑफ कर दिया गया, उस मूवमेंट को गांधी जी ने ख़त्म कर दिया। वो मैंने चौरी चौरा इवेंट की मैंने आप लोगों से उसका वर्णन भी किया था। उसके बाद भारत में राजनीतिक परिस्थितियाँ धीरे-धीरे बदलनी शुरू हुई। NON-COOPERATION MOVEMENT के बाद 1922 में जब उसको कॉल्ड ऑफ किया गया तो राजनीतिक परिस्थितियाँ धीरे-धीरे बदलनी शुरू हुई। गांधी जी दोबारा चाहते थे एक बड़ा आंदोलन शुरू किया जाए, लेकिन बहुत से कांग्रेस के लीडर डर रहे थे कि अब आंदोलन शुरू हुआ तो मास एजिटेशन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, हो सकता है कि ये वायलेंट रूप ले ले। कई सारी प्रॉब्लम आ रही थी। कांग्रेस के कुछ नेता अपने को प्रोविंशियल लेजिस्लेशन के लिए या सेंट्रल के लिए इलेक्शन लड़के जाना चाहते थे। वो चाहते थे कि वहाँ जाके गवर्नमेंट का अपोज किया जाए, गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का अपोज किया जाए। और कुछ लोग चाहते थे कि वहाँ जाएंगे तो अपने जो यहाँ की प्रॉब्लम्स हैं, इन प्रॉब्लम्स को अच्छी तरह से वहाँ रखा जाएगा। इस संदर्भ में सी आर दास, देशबंधु चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, जो पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता थे, इन दोनों लोगों ने एक अलग ही पार्टी बनाई जिसको Swaraj Party कहा जाता था। और उस पार्टी से ये लोग चुनाव लड़के लेजिस्लेटिव असेंबली में जाना चाहते थे। Swaraj Party अलग से बन गई, सी आर दास और पंडित मोतीलाल नेहरू की। लेकिन जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे नेता इस आंदोलन को मास एजिटेशन के रूप में और बड़ा करके देखना चाहते थे। इसी में कुछ साल गुजरे भी, कांग्रेस के इस डिस्कशन में कुछ साल गुजरे। उसी बीच में एक ऐसा डिप्रेशन आया इकोनॉमी में जिसने पूरे देश के किसानों को बौखला के रख दिया। किसान जो बड़े-बड़े किसान थे, ज़्यादा खेती करने वाले, उनकी डिमांड ही कम हो गई। उनकी डिमांड मतलब उनके प्रोडक्ट की डिमांड कम हो गई, क्योंकि पहले बाहर सामान जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट है वो एक्सपोर्ट भी होता था, तो उन प्रोडक्ट्स की डिमांड ज़्यादा थी, लेकिन बाहर हर जगह प्रोडक्शन होने लग गया, तो इंडिया में जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट हैं इनकी डिमांड काफ़ी कम हो गई, तो लोगों को काम मिलना भी कम हो गया। अब इसमें कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। ये जो वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक क्राइसिस आई, इस क्राइसिस में लगभग 1930 तक आते आते पूरे वर्ल्ड में, पूरी इंडिया में एक Termoil, जिसको हिंदी में कहेंगे, आ, हिंदी शब्द इसका क्या होगा मुझे इसको सोचना पड़ेगा, Termoil कहते हैं विध्वंसक रूप लेना। ये जो लोगों का था आपस में, सब लोग अंग्रेजों से, ब्रिटिशर्स से काफ़ी खफा हो गए थे और जगह जगह लोग विद्रोह करना शुरू कर दिए थे। अब इसके परिणाम स्वरूप गांधी जी को एक मौका मिला कि NON-COOPERATION MOVEMENT तो ख़त्म हुआ है, एक Civil disobedience movement शुरू किया जाए। गांधी जी उसकी रूपरेखा बनाई रहे थे। उसी बीच में ब्रिटिश की टोरी गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश की टोरी गवर्नमेंट ने 1928 में एक कमीशन बनाया जिसको साइमन कमीशन कहा जाता है। उसका हेड सर जॉन साइमन था। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने साइमन को ही एक कमीशन के रूप में यहाँ भेजा, उसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था। ये तो सबसे पहली बात थी जिसकी वजह से इंडिया वाले उसका अपोज, इस कमीशन का अपोज कर रहे थे कि उसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था। 1928 में सब जब Simon commission, sir John Simon जब बॉम्बे में उतरे तो उनका स्वागत Simon go back के रूप में किया गया और उसका नेतृत्व पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ही किया। मैं आपको बता दूं, सर जॉन साइमन और नेहरू जी ये दोनों ही ब्रिटेन में क्लासमेट रह चुके थे, एक साथ पढ़े हुए थे। उसके बाद गवर्नमेंट ने ये भी कहा कि इंडिया में एक डोमिनियन स्टेटस स्थापित किया जाए। अक्टूबर 1929 में एक डोमिनियन स्टेटस बनाया जाए, उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाना ही पड़ेगा, एक नया कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया के लिए बनाना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा कि ये Round table conference की जाएगी इंग्लैंड में। उस Round table conference में कांग्रेस के लोग, कांग्रेस के नेता के रूप में जो भी आना चाहें, जैसे नेहरू जी वगैरह आना चाहें या गांधी जी आना चाहें, जो भी आना चाहें वो वहाँ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए थोड़ा उसको मैं और बाद में बताऊंगा। 1929 में ही कांग्रेस का अधिवेशन शुरू हुआ। जब कांग्रेस का अधिवेशन शुरू हुआ तो उस अधिवेशन में, कांग्रेस के उस अधिवेशन में, वो अधिवेशन 1929 दिसंबर में लाहौर में रावी नदी के किनारे किया गया। मतलब 1929 का ये Congress session लाहौर में रावी नदी के किनारे हुआ। अब ये सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है इंडियन हिस्ट्री में। क्यों? क्योंकि इस सेशन में पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी। नेहरू जी की अध्यक्षता में जो अध्यक्ष बनाए गए थे, उनकी अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। अब गांधी जी तो सोच ही रहे थे कैसे किया जाए। फर्स्ट Round table conference में 1930 में गांधी जी नहीं गए। तो जब ये मौका मिला पूर्ण स्वराज का, और बल्कि 26 जनवरी 1930 को तो पूर्ण स्वराज की घोषणा भी कर दी गई थी, सेलिब्रेट भी किया गया था। उसी समय गांधी जी ने एक आंदोलन, Civil disobedience movement की शुरुआत करने के लिए उन्होंने एक तरीका अपनाया। उन्होंने उस समय के वायसराय लॉर्ड इरविन को एक लेटर लिखा। वो लेटर उन्होंने 31 जनवरी 1930 को लिखा, 1930 31 जनवरी को लिखा गांधी जी ने। और उसमें उन्होंने 11 पॉइंट का जिक्र किया था। उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट था वो पॉइंट था कि नमक के ऊपर से टैक्स हटा दिया जाए। नमक एक ऐसा आइटम है जिसका उपयोग अमीर भी करते हैं, गरीब भी करते हैं, सभी लोग करते हैं। और उस पर जो है गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट पर टैक्स लगा रखा था। गांधी का ये तो हमारा प्रोडक्ट है, बिना किसी मेहनत के होता है, अपने आप होता है, प्राकृतिक रूप से होता है हमारे यहाँ, तो हम इस पर टैक्स क्यों दें। गांधी जी ब्रिटिश गवर्नमेंट का विरोध करना चाहते थे। तो ये जो पॉइंट था salt march वाला, साल्ट पर टैक्स नहीं देना, इसको उन्होंने पहला रास्ता अपनाया उन 11 पॉइंट में से। गांधी जी ने डिसाइड किया कि अब इसके लिए मार्च निकाला जाएगा। तो 11 मार्च को अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से गांधी जी ने एक मार्च, एक जुलूस निकाला। उस समय गांधी जी के साथ 78, 78 उनके ट्रस्टेड वॉलंटियर्स थे गांधी जी के साथ। और दांडी नदी पर, दांडी के किनारे, समुद्र किनारे, दांडी के किनारे उनको जाना था। वो डिस्टेंस लगभग 240 किलोमीटर की थी, वो भी पैदल यात्रा। गांधी जी दिन भर चलते थे, रात में कहीं रुक जाते थे। जहाँ रुकते थे वहाँ के सब लोग इकट्ठे होते थे, खिलाना पिलाना, फिर वहाँ सारी बातें होती थी। जगह जगह गांधी जी मीटिंग करते गए, सम्मेलन करते गए और 240 किलोमीटर की यात्रा लगभग 24 दिन में पूरी हुई, मतलब एवरेज 10 किलोमीटर पर डे के हिसाब से। और इस बीच में गांधी जी ने पूरा अपना बैकअप तैयार कर लिया Civil disobedience movement के लिए। बल्कि ये कहा जाए कि शुरुआत ही यहीं से थी, ये भी गलत नहीं होगा कि salt march जो है, ये सिल्ड सिल्ड salt march जो है Civil disobedience movement की शुरुआत थी। अभी मैं salt march की ही बात कर रहा था, तो salt march was the beginning of was the beginning of civil disobedience movement. कह सकते हैं कि Civil disobedience movement की शुरुआत salt march से ही हुई थी। अब देखिए यहाँ हुआ क्या, इसके बाद लोगों ने जगह-जगह विदेशी चीज़ों का बायकाट, बहिष्कार करना शुरू कर दिया, स्वदेशी चीज़ों का उपयोग करना शुरू कर दिया। अगर मैं एक बात बताऊं, पंजाब वाले इलाके में गांधी जी के परम भक्त खान अब्दुल गफ्फार खां, इन्होंने उस इलाके में इसका नेतृत्व किया। खान अब्दुल गफ्फार खां को सीमांत गांधी, फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है। उस इलाके में, पेशावर के इलाके में गा-, सीमांत गांधी ने, खान अब्दुल गफ्फार खान ने वहाँ का नेतृत्व किया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने वहाँ इस आंदोलन को बहुत बुरी तरह से कुचला, क्योंकि वहाँ पर तोड़फोड़ भी शुरू हो गई थी। लगभग 1 लाख लोगों को अरेस्ट कर लिया गया था। अंत में गांधी जी हिंसात्मक आंदोलन को देखते हुए उन्होंने Civil disobedience movement का फिर से कॉल्ड ऑफ कर दिया। उन्होंने, उन्होंने फिर से इसको बंद कर दिया। अब क्या हुआ, लगभग 1931 में ही गांधी जी और इरविन के बीच में एक समझौता हुआ, एक पैक्ट हुआ, और जिसको नागपुर पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये मार्च 19, 5 मार्च 1931 को हुआ था। उसमें तय हुआ कि गांधी जी इस आंदोलन को ख़त्म कर देंगे और अंग्रेज गवर्नमेंट जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर हैं इनको अंग्रेज रिहा कर देंगे और गांधी जी पार्टिसिपेट करेंगे। मैं आपको बता दूं, गांधी जी इंग्लैंड गए भी थे। गांधी जी ने second round table round table conference में पार्टिसिपेट भी किया था, लेकिन वहाँ कोई नतीजा नहीं निकला। अंत में वहाँ से गांधी जी वापस आ गए। तब तक खान अब्दुल गफ्फार खां, नेहरू जी, सुभाष चंद्र बोस, इनके जैसे कई नेताओं को जेल में डाल दिया गया था। अब गांधी जी वहाँ जा फिर परेशान हो गए। उन्होंने दोबारा इस आंदोलन को शुरू करने का प्रयास किया कि इस आंदोलन को दोबारा शुरू किया जाए, लेकिन तब तक इस आंदोलन का मोमेंटम खत्म हो चुका था। ये आंदोलन अपनी लय खो चुका था। फिर गांधी जी ने क्या किया? गांधी के सामने कई सारी प्रॉब्लम भी थी, मैं आपको बता दूं। उस समय हिंदू मुस्लिम यूनिटी नहीं हो पा रही थी। उस समय हिंदू मुस्लिम यूनिटी नहीं हो पा रही थी क्योंकि जिन्ना अलग ही राग अपना रहे थे। वे अपने लिए इलेक्शन में रिजर्वेशन चाहते थे, कहते थे कि जहां मुस्लिम बहुत क्षेत्र है वहां हमको रिजर्वेशन दिया जाए। पहले बात तो वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट भी करना चाहते थे, लेकिन उसके साथ एक चीज़ और सुन लीजिए, उसके साथ साथ अंबेडकर ये भी शुरू में गांधी जी के खिलाफ थे। ये भी चाहते थे कि प्रोविंशियल इलेक्शंस में स्पेशल सीटें उनको मिले या वो अलग से अपना बना के लड़ें। गांधी जी ने तो इन बातों को लेके भूख हड़ताल भी कर दी थी। बाद में अंबेडकर गांधी जी से मिले, उन्होंने कहा, बात हुई, उन्होंने कहा कि अगर कुछ सीटें रिजर्वेशन के आधार पर मिल सकें तो इसकी व्यवस्था की जाए, फिर हम लोग सब मिलके लड़ें। और गांधी जी ने तो कहा भी था कि अगर अनटचेबिलिटी रहेगी, अनटचेबिलिटी को भारत से नहीं हटाया गया तो आने वाले सौ साल में भी भारत इंडिपेंडेंस नहीं पा सकेगा। उन्होंने उसी समय कह दिया था। फिर गांधी जी के साथ इनकी बात हुई, ये लोग मिल गए। अंत में आके ये सब लोग मिलने के बाद फिर से Civil disobedience movement शुरू किया गया। मैंने पहले बताया इसका मूवमेंट थोड़ा ख़त्म हो चुका था। अब एक चीज़ मैं और बता दूं, एक ऐसा भी ग्रुप था जो इन लोगों से अलग रास्ते पर चल रहा था। वह ग्रुप, उस ग्रुप को हम लोग रिवोल्यूशनरी ग्रुप कहते हैं, क्रांतिकारी ग्रुप कहते हैं। उस संस्था का नाम था Hindustan socialist Republican army, HSRA। उसमें भगत सिंह, जतिन दास, अजय घोष और चंद्रशेखर आज़ाद, ऐसे लोग जो कि हिंसा को अपनाकर अंग्रेज़ों को मारना चाहते थे। इस मामले में मैं थोड़ा सा एक रेफरेंस दे देता हूँ। भगत सिंह ने, बटुकेश्वर दत्त ने तो असेंबली में बम भी फेंका था और उन्होंने कहा था कि हम किसी की हत्या करने के लिए बम नहीं फेंक रहे हैं, हम ब्रिटिश गवर्नमेंट का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं ताकि वो भारत को इंडिपेंडेंस दें, इंडिपेंडेंस दें। इस बात की तरफ हम अपना उनका ध्यान इधर आकर्षित करना चाहते हैं, हम किसी की हत्या करना नहीं चाहते थे। उस समय भगत सिंह की उम्र ही 23 साल की थी। तो एक ग्रुप ऐसा भी था जो एक अलग रास्ता अपनाकर देश की स्वतंत्रता के लिए काम कर रहा था। अब देखिए, ये चैप्टर काफ़ी लंबा है, ये चैप्टर काफ़ी लंबा है। ये वीडियो, एक वीडियो अभी इसका और आएगा। पहला वीडियो मैं भेज चुका हूँ, दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो नॉन कोऑपरेशन का, दूसरा वीडियो Civil disobedience movement का था। अब तीसरा जो वीडियो आएगा वो वीडियो इसके आगे वाला होगा, इसको आप लोग पढ़िए और उसके बाद इसको शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। किताब की भी हेल्प लीजिए साथ में। Thank you everybody.